नमस्कार, मैं Dr. Vipin Bansal, vastu consultant. हमारी जो सीरीज चल रही है वो है Plot चयन से लेकर भवन निर्माण तक और भवन निर्माण से लेकर गृह प्रवेश तक। इस सीरीज़ में मैंने बहुत सारे विषय पहले बनाए हैं और बहुत सारे विषय आगे भी बनने जा रहे हैं। मैं इस सीरीज़ को कंप्लीट पूरी करूंगा। आप मेरे साथ इस सीरीज़ में बने रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मेरी जितनी भी आने वाली नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। आप एक Plot का चुनाव कर रहे हैं जिसमें आपने अपना घर बनाना है तो आप मेरी इस सीरीज़ को शुरू से लेके आखिर तक कंप्लीट देखें। इसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा कि Plot का चयन कैसे करना चाहिए, कैसे भवन का निर्माण करना चाहिए और भवन का निर्माण होने के बाद कैसे घर में प्रवेश करना चाहिए। इसके बारे में मैंने अपनी ये सीरीज़ ली है। मैंने पिछली वीडियो में आपको नॉर्थ फेसिंग यानी उत्तरमुखी Plot के अंदर main gate के बारे में बताया था कि main gate लगाते समय आपको क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए और main gate आपका कहाँ पर आना चाहिए। आज मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपका Plot ईस्ट फेसिंग है तो आपको अपना मुख्य द्वार किस दिशा में लगाना चाहिए। मुख्य द्वार आपको ईस्ट सेंटर से नॉर्थ ईस्ट के कोने तक जहां आपको स्पेस मिलता है वहां पर आप अपना मुख्य द्वार लगा सकते हैं। यह दिशा मुख्य द्वार के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है। मेरा अपना अनुभव रहा है, जो चीज़ें मैंने देखी है, जो चीज़ें मैंने अनुभव की है, जहाँ जहाँ main gate east centre से नॉर्थ ईस्ट की ओर लग जाता है वहाँ पर हमेशा ही उस परिवार को मान सम्मान मिलता है, परिवार में बढ़ोतरी होती है और घर के अंदर हर प्रकार का सुख मिल जाता है। तो आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो आपका जो अपना main gate है वो ईस्ट सेंटर से नॉर्थ ईस्ट की ओर ही आना चाहिए। main gate लगाते समय आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले तो जो main gate के पिलर बनेंगे वो पिलर दीवार की मोटाई के बराबर होने चाहिए। आजकल करते क्या है कि जो main gate के पिलर बनाते हैं उन पिलर को 9 इंच की बजाय 14 इंच का या 18 इंच का बना देते हैं। देखने में सुंदर भी लगते हैं और main gate को रोकने के लिए हैवी पिलर भी बन जाते हैं, जो कि as per vastu north east के भाग में हैवी पिलर नहीं होने चाहिए। यहाँ पर आपने जो पिलर बनाने हैं, जितनी मोटाई आपकी दीवार की है उतनी ही मोटाई का आपका पिलर बनना चाहिए। आपकी दीवार 9 इंच की है तो आपका पिलर भी 9 इंच का ही बनना चाहिए। वो पिलर आपकी दीवार से ना तो अंदर की ओर जाना चाहिए और ना ही वो पिलर बाहर की ओर निकलना चाहिए।
इस बात का आपने ध्यान रखना है। सेकंड पॉइंट आपने क्या ध्यान रखना है, जो पिलर की हाइट है वो आपकी बाउंड्री वॉल की हाइट के बराबर होनी चाहिए। इसके बाद जो आप अपना main gate लगाएंगे, जो main gate बनवाएंगे, सबसे पहले तो main gate आपका वजन में हल्का होना चाहिए, लाइट वेट का होना चाहिए और जाली वाला होगा तो वो आपके लिए और भी बेहतर होगा। जाली वाला इसलिए कि आपके North East के भाग से एयर क्रॉसिंग हो जाए और आपका गेट लाइट वेट का बने। main gate की जो ऊंचाई है, जितने आपके पिलर की हाइट है, जितने आपके पिलर की ऊंचाई है, उसके बराबर होना चाहिए। उससे ऊपर आपका main gate नहीं होना चाहिए। इसी के साथ आपको एक बात और ध्यान रखनी है, आजकल डिज़ाइन के चक्कर में बहुत सारी चीज़ें उटपटांग हो जाती है। ऐसी गलती आपने बिल्कुल भी नहीं करनी है। आपने अपना जो main gate है वो सीधा सीधा बनाना है, मल्टीप्लाई का साइन नहीं आना चाहिए। इस बात का आपने खासतौर पर ध्यान रखना है। main gate लगाते समय, मुख्य द्वार लगाते समय ये भी ध्यान रखना है, जो मुख्य द्वार के जब पल्ले बंद करते हैं तो वो पल्ले आपस में नहीं टकराने चाहिए। main gate आगे की ओर, बाहर की ओर या अंदर की ओर झुका हुआ भी नहीं होना चाहिए और main gate बिल्कुल उंगली के इशारे पर चलना चाहिए। अपने आप main gate बंद नहीं होना चाहिए। इस बात का आपने खास तौर पर ध्यान रखना है। आपका Plot ईस्ट फेसिंग है तो मुख्य द्वार आपको कैसे लगाना है ये बात आप अच्छे तरीके से मेरी इस वीडियो में समझ गए होंगे। कई बार क्या होता है कि main gate के साथ एक छोटा सा गेट भी एंट्री के लिए बना लिया जाता है। आप छोटा गेट एंट्री के लिए बना सकते हैं, वो North East कॉर्नर में भी बना सकते हैं और ईस्ट में भी बना सकते हैं, यानी North East में बड़ा गेट लगाकर उसके साथ में एक छोटा गेट भी लगा सकते हैं। छोटे गेट के लिए भी आपको यही बातें ध्यान रखनी है। जब भी गेट लगाया जाता है तो गेट पिलर के सेंटर में, बीच के भाग में लगाया जाता है। वो गेट अंदर की ओर भी खुल जाता है और बाहर की ओर भी खुल जाता है। तो ऐसे गेट लगाने में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं होती। मैंने आपको मुख्य द्वार के बारे में, main gate के बारे में इस वीडियो में जानकारी दे दी है। आप और अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क भी कर सकते हैं। आप अपनी साइट का मैप भेजकर हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। आप अपने यहाँ साइट विजिट के लिए हमें इनवाइट करना चाहते हैं तो आप हमें इनवाइट भी कर सकते हैं। हमारे पिताजी द्वारा लिखित प्रथम पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो, जिसमें उन्होंने वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपना अनुभव भी लिखा है। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो आप हमारी यह पुस्तक भी मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक भी आपके घर को वास्तु दोष मुक्त बनाने में सहायक जरूर होगी। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी तो मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप पर, व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।
क्योंकि मेरी जो ये सीरीज़ चल रही है, इस सीरीज़ का हर व्यक्ति लाभ उठा सकता है जो व्यक्ति अपना नया घर बनाने जा रहा है या Plot का चयन करने जा रहा है, Plot खरीदने जा रहा है। तो आप मेरी इस सीरीज़ को, इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप पर और व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर कर सकते हैं। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।